it's correlation between coefficient of variation within मैंने गलती हो गई coefficient of variation ये बाद अभी प्ता है भी भी पता नहीं है फोन दो बैसे इस अफ coefficient of variation ये बाद शाहतने नहीं नहीं पता है को भी को अभी बढआ होना मैं लिखाना हूं जिए coefficient of variation is a the relative tool is a relative tool for for finding out for finding out the efficient portfolio coefficient of variation coefficient of variation is equal to standardization upon upon return in 200 risk upon return in 200 risk upon return in 200 वैट यह होता कावबला तो रिस्क कैसे निकालती है तो रिस्क को मैं बताई चुका हूँ आपको रिस्क जैसे पी क्यू का पी यू क्यू आर पर पी आर पी यू का रिस्क जी 16.81 क्यू आर का है 21.03 और पी आर का है 17.12 बैटे यह क्या चीज़ है यह स्टेंडर वेशन आफ पॉर्फोलिय। रिटॉन देख लीजे 15.5 70 एंड 12.5 तो हम देख रहें एक उनिट में कितना है तो कोफिशेंट ओ वर इरिएशन आई यह जी शॉल्फ करें 16.81 डिवाइद वाइद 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 या आगा जी वन पॉइट जीरो एट 21.03 अपान 70 या गाजी 1.23 या गाजी 1.369 तो दोस्तों अब बता सकते हैं कि कौन सी जाएदा एफिशेंट शेकुरिटी है क्योंगी क्योंगी हम हम कोफिशेंट अब देख रहे हैं जो जादा है कोफिशेंट वह जादा इसकी होती है पर आप लिखें हायर दो कोफिशेंट वाइशन हायर दो कोफिशेंट ओफ वेरियेशन लिखेंट वेरियेशन है रहें है कि लिखेंट वे वेरियेशन है युल बार्फ वेरिशे बार्फ वेरिशन अगर अग्रेसिव इन्वेस्टर है अगर एग्रेसिव इन्वेस्टर है तो पिटे वो रिस्क जाते लिए सकता है तो फिर देन एफिशेंट पॉर्टफोलियो एफिशेंट पॉर्टफोलियो विल भी पी आर अराम से बैटे अभी आपको को अगरेशन नहीं बताया इसले शाद समझ नहीं आएगा भी को दिकत नहीं कर लेंगे in case of aggressive investor then efficient portfolio will be PR and in case of and in case of conservative portfolio and in case of conservative portfolio या conservative investor इन्वेस्टर इस बेडर तू तू सिलेक्ट पॉर्टफोलियो पी यू तो सिलेक पॉर्टफोलियो पी यू तो बेट मैंने ये बारह नंबर का कंपीड कर दिया है अब मैं आ रहा हूँ जी मैंने एक जो कोशन पीच में छोड़ दिया थे पहले कोशन अपर 10 ना जीए आपने आदा पे छोड़ दिया थे टेंथ में आपने इसमें से एफिशिंट सेक्यूरिटिस निकाने भी A, C और E ये तो फर्स्ट पार्ट था देख लीजए बैटे ये फर्स्ट पार्ट था अपने अयाए आपने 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 निकाल दिया था ठीक है जी अब शैकिंड पार्ट मैने नहीं किया था अभी बताऊं था तो देखियो जी अब समझा गया वो पॉर्रिलेशन अजुमिंग पर्फेक्ट कोर्रेलेशन अंदरन करती चे पर्फेक्ट अनलाइज वेदर इस प्रेफरेबल तो इन्वेस्ट 75% इए 25% in C or 100% in E अराम से बडे रखेक्ट नपर में आपन लिगान हूँ पर्फेक्ट में आपन लिखना हूँ श्यों जो इए अल्टरने टेट्फ प्र बॉसर अबसल नम्बर बन to invest, to invest 75% of funds in security A and 25% of funds in security C. Proposal number 2, to invest 100% of funds in security A and 25% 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 of funds in security. मैं डिसाइड गरूँगा, तो मैं यहां पर हारा हूँ, यहां पर रिटर्न लिख रहा हूँ, और यहां पर लिख रहा हूँ, रिस्क पेटे, जो प्रपोसल 2 है, जिसमें तो खाली security C जमा करानी है, उसका रिटर्न तो बढ़ाई बारा परस्ट और रिस्क भी बारा परस्ट लेकान यहां पर प्रपोसल 1 के लिए मुझे वरकीं नोट बनाना पड़े गा, तो वरकीं नोट परफेक्ट ओर रिलेशन परफेक्ट कोर रिलेशन means 発 is equal to plus 1 मैंने इणा था अचांध और की वैली कहा तो पॉ дост do a perfect correlation ऑर नेगे तियुक्त और स्मल्च उ रिलेशन अराम से छिhan पर खुन तो मैं इसलिए आपका सामने पहले तो रिटर्न निकाल रहा हूं ठीक है जी तो वर्गिंग नॉट नबर तू रिटर्न निकाल रहा हूं स्टेटमेंट शोईंग क्यालकुलेश्टर और पॉर्ट फॉल्यू रिटर्न शेकर डी डब्ल्यू आर पेटे डब्ल्यू आप सेक्योरिटी देखिये जी ए सी पॉइंट सेवन फाइव पॉइंट टूफाइव सिग्मा डब्ल्यू इस इकल रिटर्न देख लीजे एगा आट परसेंट है और सी का बारा परसेंट है तो पेटे यहां पे देख लीजे सिग्मा डब्ल्यू आप अराम से पेटे नाइन परसेंट आरा अब मैं क्या करूँगा रिस्क निकाल लोगा रिस्क के लिए क्या करेंगे बार्वाद रिस्क करेंड रिस्क प्लास वोल प्लास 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 चैनल जोड़ियर वेट वेट अब स्वेट वेट आपद खी इंटू कोरेलिशन वाट विर एंड़ एंड ची लोग पेटे येलोग लोग एटे पुटिंग देविगर्स वीगेट फिगर्स पुट करने के बाद हमें पता चला अराम से पेटे रिस्क फोर होल स्क्राइब वेट अफ ए पॉइंट साथ पाँच होल स्क्राइब प्लस फ्लस दिए बॉइंट बॉइंट डो पाच होल स्क्राइब बॉइंट बॉइंट डो पाँच वालस च्राइब प्लस टू इंट टो गढ़ल है रिलियल 4 x 4 x 0.75 x 0.75 memory plus, 12 x 12 x 0.25 x 0.25 memory plus, 2 x 4 x 0.75 x 12 x 2.25 x 1 memory plus, memory equal like 36, 6 x 0.75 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 x 0 तेग् मार्म डेल चॉर खची की सिवायच है। 0.25 into 0.25, 2 into 4 into 0.75, into 12 into 0.25, बेटे 36, बेटे अननन जरूप, बहुत बढ़या, चलिया जी, अब हारा जी, E is better than A and C, तो नीचे लिखला हैंगी, Recommendation, in case investor is aggressive in nature, that is ready to bear the risk, then, then, then it is better to invest 100% in security E, तो ये जादे बेटर हैं कि आप 100% invest करें, security E में, तो ये लिखला हो, in case investor is, is conservative in nature, then, it is better to invest 75% of funds in security aid, and 25% of funds in security E, अराम से पेटे, मैंने कहां, अगर investor aggressive है, तो उसको ये काम करना चाहिए, और अगर conservative है, तो ये काम करना चाहिए, अगर conservative है तो ये काम करना चाहिए, अराम से लेख लीजे, तो बेटे मैंने question number 10 भी करा दिया, और फिर मैंने आपको risk के बारे में भी बता दिया, कि risk होता क् risk calculate कैसे करते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि आप सभी question number 15 में आ जाये हैं, सभी students आ जाये हैं, 1, 5, 15, आज का आखरी question चुटू कर रहे है, question number 15, देखते हैं, जी कैसा है, अगर 15 आपने कर लिया इमानधारी से, आपको return और risk के बारे में सब को समझा गया, पेई नमबर 214, 214, वो पैटे मैं आहूंबोग में देने वाला हूं बहुत सारा, एन इन्वेस्टर is concerned with the investment of rupees 1 lakh, एक लाग रुपे उसको इन्वेस्ट करने हैं, he has two securities, उसके बास दो securities है, आराम से पहले पढ़ लीजे एक में लागा, मैटे question पढ़ लिया हो, तो मैं चलू क्या, पेटे यहां पर 5 portfolio's है, all funds invested in A, 50% in A and 50% in B, 75% in A and 25% in B, 25% in A and 75% in B and 100% in B. You are required to calculate expected return under different portfolio, risk factor associated with these portfolios, which portfolio is the best for him from the point of view of risk and which is best from the point of view of return. तो पेटे अराम से करेंगे भरूती प्यारा question है, सब बाते समझ आ जाएंगे, आज की class पर लास्ट कोर्शन करने जा रहे हैं, तो आएगे, हम सब पहले तो यह लिखते हैं, how many portfolio's are there, question number 15, statement, showing, alter, native portfolio's, statement, showing, alternative portfolio's, तो पेटे यहां लिख रहा हूं, portfolio one, to invest, to invest, hundred percent, in security, A, A, and 50% in security B, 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 अराम जा बेटे, बेटे थर्ड बना हूं, बेटे लिखरा हूं, portfolio three, to invest, 75% in security A, A, and 25% in security B, and 25% in security B, A, अराम जे, portfolio number 4, is the last portfolio, to invest, to invest, 25% in security A, and 75% in security B, B, to better, last portfolio, portfolio number 5, to invest, 100% of funds in security B, अब मुझे इस में से best देखना है, और बेटे best देखने के लिए, मैं इन सभी का return और risk calculate करूँआ, मुझे return और risk calculate करना है, best देखने के लिए, तो मैं आराम जी step number 2 की दरफ, मैंने लिखना शुरू कर दिया, statement showing, calculation of return and risk, of these 5 portfolios, तो पेटे मैंने अराम जी लिख दिया, 1st, 2nd, 3rd, 4th and 5th, ये 5 portfolios आपके जामना लग दिये, पेटे, ये पेटे, मैं return निकाल रहा हूँ पेटे, और risk calculate कर रहा हूँ, अब ध्यान जी देखिए, पहला portfolio 100% in A, इसका मतलब A का जितना return है, उतना return portfolio का होगा, और risk भी जितना A का है, उतने return portfolio का भी होगा, और last portfolio देखिए, all funds are invested in B, तो पेटे, जितना B का return होगा, वही होगा, और जितना risk होगा B का उतना ही होगा, इतना अशान है, 100% मतों कुल दिक्कत ही ना पेटे, अगर 100% पैसे एक security में डाले हैं, तो portfolio बर में उतना return होगा, portfolio बर में उतना risk होगा, खाली दिक्कत आईगी, दिक्कत भी क्यों, अराम से कर सकते हैं, second, third and fourth में, इनके तीन working note बनाएंगे return के, और तीन बनाएंगे risk के, आएए, शुरू करें, आएए जी, मैं लिख रहा हूँ working note number one, statement showing return of portfolio, statement showing return of portfolio number two, proposal number two भी कह सकते हैं, बेटे security, बेटे weights, बेटे return, और बेटे WR, लो जी लो, अराम से, बेटे A, बेटे B, बेटे 50, बेटे 50, बेटे total, return, बारह परसेंटाइज ही A का, और 20% है B का, ये टोटल कर दिया जी, 6 और 10, 16 परसेंट आगे जी, अराम से देख लेजे, यह आंतर है, तो मैं 16 परसेंट भी लिख दूँगा, पहले working note number two में आ रहा हूँ, working note number two, statement showing, calculation of, return of portfolio three, बेटे यहां लिख दिया मैंने security, बेटे यहां लिख दिया weights, यहां लिख दिया return, और यहां पर लिख दिया बेटे, रिख लिख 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 लोगए, पहले लिख सेकरटी A, सेकरटी B, पॉइट फाइल, पॉइट फाइल सिगमा W is equal to one, बेटे रे अचा पॉइट फाइव दिया है मेरे पेटे, अब तो पॉइंच सेवन फाइल और पॉइट तूफ यह, में थर्ड प्रोपॉसल में 75 परसेंट और 25 परसेंट है और रिटर्न देख लीजे 12 और 20 अलएटी दिया हो है यह देखिया यह आगे 14 परसेंट यह यह आज़र है बेटे वर्गी नोट रॉंबर 3 बनाई है कामी घतम हो रहा है वर्गी पनाइस नॉट रॉंबर 3 स्टेटमेंट शुएग क्याल्पॉलेशन ओफ पॉर्टफोलियो रिटर्न अफ प्रोपोज़ 3 पेटे यह यहां पह लिख रहो है सेकुरिटी क चाहोँम यह घर हें यहाँ लिएट्स यह घर आनोह आर और यह देखीर हम हम्य numéro in यृट रिजिए कॉर्टेश ट्राइटि टीर्टी बी और बैटें boy 2.5 .5 और बार जैनों भी ठीम पर सेंट परहुंड यूज़ें पॉइन टू फाइव इन्टू क्या चुट यहांज़ में तो सब क्या रहा है यह लोग तो रिटू लिख दो मेरे बैटे 16 परचेंट 18 पर सब्सक्राइब फिर 18 परसेंट और पेटे 20 परसेंट तो पहले लिख दिया था बस अब मेरा एक ही काम रहेगा है मुझे रिस्क लिखना है और मेरा अंसर आ जाएगा तो मैं आ गया जी रिस्क के ऊपर और मैंने वर्किंग नोट लिखना दूरू कर दिया वर्किंग नूबर फोर प्रफोलियो नूमबर तो 50 50 अबर विखना तो 10 फोल स्क्राइब 0.5 फोल स्क्राइब प्लस 18 फोल स्क्राइब 0.5 फोल स्क्राइब प्लस तू इन्टु गूई पोई धू पांछ गया जी वूट ell height 5 इन्न इंटु पोई थेंट by 2 यंटु आक्वाइबta स्क्राइब पूइंट। टो इन्टो 10 इन्टो पॉंट वाइप इंटो एटी इन्टो ऑइप इन्टो पॉंट वाइप इन्टो दूतनी एक चुन्स पॉंट पांच ऐसे जल्दी जल्दी करते हैं से अंडर दिरू बैटे 10.9 थ्री बिल्कूल आंशर आ रहा 10.93 मैं आ गया जी वर्पिंग नॉट नंबर 5 की तरफ तो मैं आखे लिख रहा हूं 75% in A को Standardization of Portfolio 3 10 whole square, 0.75 whole square, plus 18 whole square, 0.25 whole square, plus 2 into 10 into 0.75 into 18 into 0.25 into 0.15 भूत नी, लो बेटे, आंसर ने खालो, 10 into 10 into 0.75 into 0.75, memory plus 18 into 18 into 0.25 into 0.25, memory plus 2 into 10 into 0.75 into 18 into 0.25 into 0.15, memory plus memory recollect, 86.625 under the root, कर दो बेटे, यह आभी क्या बेटे, 9.309, बिल्कुल ठीक है, मैंने उसको 9.4% लिखा है, बस बेटे, लास्त रहे गया, Portfolio number 4 का return निपाला, खताब, लो बेटे, लो नो बेटे, 10% whole square into 0.25 whole square, plus, plus 18% into 0.75 whole square, plus 2 into 10 into 0.25 into 1, 18 into 0.75 into भूग्द मी, 0.15 गी, लो बेटे, कर दो, कर दो, बेटे, 10 into 10 into 0.25 into 0.25 memory plus, 18 into 18 into 0.75 into 0.75 memory plus, 2 into 10 into 0.25 into 18 into 0.75 into 0.15 memory plus, memory recollect, 198.62 under the root, लो बेटे, आगा है बेटे, 14.09%, चलिए, खताम, बेटे, मेनत गी है, मेनत कर मी है मेरे बेटे, लो जी लो, लिखना हू, 10.9, 9.4, 14.09, यह आपके सामने में रिस्क और रिटर्न दोनों लिख दी है, तो आप कहना, विच बोड़ वो बेस्क जिसका सबसे कम होगा, वो बेस्क है, थर्ड प्रपोसल, एन विच इस बेस्पर रिटर्न, बेटे, रिटर्न तो 20 का जाए है, तो आए लिखे, थर्ड पार्ट लिखे the management may be advised that that the portfolio which is best from the point of, view of, the management may be advised that the portfolio which is best from the point of your risk is portfolio having minimum risk, having minimum risk, that is, that is, to invest 75% in A and 25% in B. 25% A में और 25% B में invest करना बेटे, तो हमारा risk जो है, सबसे कम रहेगा, तो आए लिखे, प्रपोसल नमबर 4 में आ रहे, the portfolio having maximum return the portfolio having maximum return will be best from the point of view of return. that is to invest 100% in security B to invest 100% in security B to आपके सामने मैंने आज portfolio risk और return की बाते की हैं बेटे आज lecture number 4 खतम हुआ है मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ और आपने आज homework complete कर लिया next lecture number 5 से पहले तो मैं बहुत सारी नहीं बाते और बताने वाला हूँ तो इन ही बातों के साथ be happy, be jolly, be cheerful बेटे economic time जरूर लेकर आना अगली class में मैं economic time से भूट कुछ बताने वाला हूँ please अपने सामने economic time रखना मैं उसके sensex और nifty की बाते करूँगा be happy, be jolly, be cheerful, be happy, be jolly, be cheerful बेटे या थोड़ी थीक नहीं है लेगर लेक्चर 5 नहीं पूरी खब्यट ठीक रगया हूँआ इनी बात्त पूर्चर 5 नहीं पूरी खब्यट ठीक कर गया हूँआ